यूपी में शानदार जीत के बाद बीजेपी में उत्सव का माहौल है, क्योंकि बीजेपी ने वो कर दिखाया जिसकी उम्मीद बड़े-बड़े राजनीतिक पंडितों को तक नहीं थी। खासकर जिस तरह से बीजेपी ने वेस्टर्न यूपी के जिलों में प्रदर्शन किया, उससे तो हर कोई हैरान रह गया। आपको दिखाते हैं कि मुजफ्फरनगर से शामली और बागपत तक बीजेपी का प्रदर्शन कैसा रहा है और मुजफ्फरनगर में क्या रहा है आपको दिखाते हैं किसका जादू चल गया। सीट यहां पर छह, बीजेपी के खाते में दो और सपा के खाते में चार गया। अब बागपत की ओर चलते हैं। बागपत में क्या रहा, तीन सीटें हैं जिसमें बीजेपी के खाते में दो गए, सपा को एक ही मिला है। जाट बेल्ट है ये। शामली की बात कर लेते हैं, सीट तीन है, बीजेपी को एक भी नहीं मिला। यहां पर पूरी तरह से बीजेपी साफ रही है, सपा के खाते में तीन गए हैं। हापुड़ में किसका जादू चल गया, सीट तीन है, बीजेपी को तीनों को तीनों मिल गए। बिल्कुल ये दिल्ली से सटा हुआ इलाका है हापुड़। अब मेरठ में किसका जादू चला, सात सीटें मेरठ में, बीजेपी को तीन मिले हैं, सपा को चार मिले हैं। तो यहां पर भी कहीं ना कहीं दिख रहा है कि टाटी की टक्कर रही है। बुलंदशहर में किसका जादू चला, बुलंदशहर में सात सीटें हैं, बीजेपी सातों की सातों जीत गए। बुलंदशहर पश्चिमी उत्तर प्रदेश का कहते हैं जाट बेल्ट है। रुचि, जो हमने ये पूरी चीजें बताई, अब जैसे, जैसे देखिए कि बुलंदशहर हो गया या बागपत हो गया या मेरठ में हो गया, यहां पर तो लग रही है कि बीजेपी ने कमाल किया, लेकिन शामली या दो दूसरे जो इलाके थे जो माना जा रहा था एक तरह से गढ़ है जहां पर सबसे ज्यादा किसान आंदोलन का असर देखने को मिला, या यूं कहें कि टिकट जहां से आते हैं वहां पर बीजेपी का खाता नहीं खुला, लेकिन बाकी जगहों पर बीजेपी ने पूरी तरह से साफ किया मैदान।
देखिए, सारे नतीजे ये साफ बता रहे हैं कि जो समाजवादी पार्टी को एक ये बड़ी उम्मीद थी कि जो किसान आंदोलन हुआ उससे जाट बीजेपी से नाराज़ हैं और वेस्टर्न यूपी में वो बड़ी फतेह हासिल कर लेगी आरएलडी के साथ, वो नहीं हुआ। लेकिन कुछ सीटों पर इसका असर दिखा और वहाँ पर बहुत सारे इश्यूज जो है काउंट करते हैं, क्योंकि जो उम्मीदवार है वहाँ पे कितने लोग आंदोलन में शामिल थे, उनकी जो लोकल एमएलएज होते हैं कई बार उनसे बहुत ज़्यादा नाराज़गी होती है, उसकी वजह से वो एमएलए को हरा देते हैं, क्योंकि बीजेपी को ये डर भी था कि जो सिटिंग एमएलए है उनसे नाराज़गी है और उनकी वजह से वो सीट खो सकती है। तो ये सारे जो आप आंकड़े दिखा रहे हैं, बहुत सारी सीट्स ऐसी हैं जो लोकल जो उनके विधायक थे वो अपनी वजह से वहाँ पर हारे हैं। लेकिन आप साथ में ये देखेंगे कि इन इलाकों में बीजेपी ने भी अच्छा परफॉर्म किया। तो बीजेपी के अच्छा परफॉर्म करने के पीछे वजह यही है कि सारे जाट एक साथ समाजवादी पार्टी आरएलडी में नहीं चले गए, मुस्लिम आरएलडी का जो गठबंधन था वो हर जगह नहीं चला, हर जगह वो कॉम्बिनेशन ने काम नहीं किया और बीजेपी को भी वहाँ पर आंदोलन इतना बड़ा किसान आंदोलन हुआ जो बीजेपी को कहा जा रहा था बड़ा नुकसान पहुँचा सकता है, उसने उतना नुकसान नहीं पहुँचाया।
हम्म। और खासकर देख ही रहे हैं क्योंकि चाहे वो मेरठ हो, चाहे वो हापुड़ हो, चाहे वो बुलंदशहर हो या फिर बागपत हो, ये भी पूरा का पूरा बेल्ट जो है यहाँ पर बहुल है, अच्छे खासी तादाद में यहाँ पर जाट समुदाय के लोग हैं, लेकिन बीजेपी ने यहाँ पर पूरी तरह से अपनी बाजी मारी है। लेकिन आखिरकार रुचि बताइए कि बीजेपी ने किस तरह से यहाँ पर जो उनके खिलाफ एक लहर थी उसको कैसे उन्होंने कंटेन किया, किसान, किसान का कानून जो वापस तो ले लिए, उसके बाद भी कैसे किया उसको कम?
देखिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसा कि जो उत्तर प्रदेश में जो जातीय समीकरण है, अगर वो जातीय समीकरण को ठीक से समझ के हर वोट बैंक के लिए काम करना, ये बीजेपी ने सीख लिया है और बीजेपी हर वोट बैंक का ध्यान रखती है और उस पर लगातार काम करती है। तो इन इलाकों में जो जाट और मुसलमान मान लीजिए नहीं भी मिला तो बाकी जो जातियाँ थीं, गुजर हैं वहाँ पे बड़े पैमाने पर, पाल हैं, कश्यप हैं, सैनी हैं, ये सारे वोट बीजेपी के खाते में गए।
जी।
तो एक तरह से वो लामबंद हो गया। और दूसरा, जो कोई भी इलाका आप करेंगे वहाँ बीजेपी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये रहा कि जो लाभार्थी थे जिनको उन्होंने फ़ायदा पहुंचाया, उन्होंने बीजेपी को वोट किया और महिलाएं बड़ी तादाद में बीजेपी को वोट करने घरों से निकली।
बिल्कुल, तो हो सकता है कि जो जाट समुदाय के घर की महिलाएं हैं उन्होंने बीजेपी को वोट किया हो, लेकिन एक बात जरूर देखने को मिली थी कि इस पूरे के पूरे किसान आंदोलन के दौरान राकेश टिकैत तो कोई भी हो, इनके किसी भी जाट नेता के खिलाफ या किसान नेता के खिलाफ बीजेपी के किसी भी बड़े नेता ने कोई भी बयानबाजी नहीं की थी, जो अपने आप में एक बड़ा संकेत था उस समुदाय के लिए। गाजियाबाद में किसका जादू चला? सीट पांच, बीजेपी पांचों सीटों पर हावी रही, कब्जा किया। अब बात करते हैं नोएडा की। नोएडा यानी गौतम बुद्ध नगर के इलाके में तीन सीटें और तीनों के तीनों पर बीजेपी ने अपना कब्जा जमाया है। पूरी की तरह से अर्बन एरिया भी है और सेमी अर्बन एरिया भी पड़ता है। आगरा में किसका जादू चला? यहां पर नौ सीटें हैं और नौ की नौ बीजेपी के खाते में गई है। मथुरा में किसका जादू? ये ब्रज का क्षेत्र पड़ जा रहा है, पूरा ब्रज का, और यहां पर भी पांच सीटें और पांचों की पांचों बीजेपी के खाते में गई। अलीगढ़, अलीगढ़ जहां पर सात सीटें और सातों की सातों सीटें बीजेपी के खाते में गई हैं। रुचि, अब जो हमने देखा, देखिए कि वेस्टर्न यूपी, वेस्टर्न यूपी के साथ सटा हुआ थोड़ा सा वेस्टर्न, थोड़ा सा ब्रज, बीजेपी ने एकदम यहां पर क्लीन स्वीप मार दिया। लोगों ने सोचा नहीं होगा कि ऐसा हो पाएगा।
देखिए, गाजियाबाद नोएडा जो है वो शहरी इलाका है, बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड माना जाता है। और यहाँ जैसा आपसे भी अभी बात हो रही थी कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत बड़ा मुद्दा था कि जो लोग यहाँ पर रहते हैं उनको लॉ एंड ऑर्डर से बहुत समस्या थी कि लड़कियों की चेन छिन गई, गाड़ी उठा के ले गए, रात में निकलना मुश्किल था।
बिल्कुल।
तो वो एक जो लॉ एंड ऑर्डर का इशू है जो बीजेपी को कई जगह फ़ायदा पहुंचा रहा है, उसने यहाँ नोएडा और गाज़ियाबाद में पहुंचाया कि लोगों को ये लगा कि ये सरकार हमें अच्छी कानून व्यवस्था दे सकती है, हमारी जो ज़िंदगी है वो सुरक्षित रखने में ये हमें मदद कर सकती है। अब आगरा आप देखेंगे, आगरा में बीजेपी क्यों जीती? आगरा जो है वहाँ पे दलित वोट बहुत है और मायावती बहुत साल से हम देखते हैं कि जब अपने कैंपेन की शुरुआत करती है तो उनकी पहली रैली आगरा में होती है, लेकिन क्योंकि दलित वोट मायावती से छिटक गया और बीजेपी में आ गया, इसलिए उसको बीजेपी को फ़ायदा आपको आगरा में दिखाई दे रहा है।
हम्म
मथुरा है, वहाँ पर कृष्ण जन्मभूमि है और जिस तरह से पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि कृष्ण जन्मभूमि को भी एक बड़ा मुद्दा बनने जा रहा है, तो वहाँ लोगों को एक उम्मीद शायद बीजेपी से हो कि जो कहा जा रहा है कि अब यहाँ कृष्ण जन्मभूमि में भी काम हो सकता है, तो कुछ उस उम्मीद से भी वोट दिया।
बनाया जा रहा है
और बीजेपी के जो बाकी चीज़ें हैं, जो बीजेपी सरकार ने काम किया, जो उनकी एक छवि है योगी आदित्यनाथ की, की मेहनती है, वो शायद यहाँ पे काम आई।
जी, ठीक है। अच्छा, मैं एक चीज बात करता हूं कि अलीगढ़ का मैं जिक्र करूंगा। अलीगढ़ में अच्छी खासी मुस्लिम आबादी है, लेकिन वहां पर सारी की सारी सीटें बीजेपी ने ले ली। अब ये जगह हम कह सकते हैं कि एक तरह से गढ़ी है क्योंकि कल्याण सिंह जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, बीजेपी के इतने कदावर नेता थे, उनके बेटे भी यहाँ से जीते हैं अलीगढ़ के इलाके से। तो यहाँ पर क्या लगता है कि जो ओबीसी फैक्टर जो था बीजेपी के साथ रहा इस क्षेत्र में, ब्रज के क्षेत्र में, आपने दलित तो बताया, लेकिन साथ में जो ओबीसी फैक्टर है?
जी हाँ, देखिए ओबीसी फैक्टर बहुत ज़्यादा मायने रखता है और जैसा अभी आप दिखा भी रहे थे कि यादव भी कई बीजेपी के साथ आ गए, तो जो यादव हैं वो भी आ गए और जो नॉन यादव ओबीसी है वो बड़े पैमाने पर बीजेपी के साथ आ गया और इसकी वजह से इस तरह के नतीजे हमें देखने को मिल रहे हैं।
हम्म।
और जैसे अलीगढ़ की आपने बात की तो इस इलाके में लोध वोट बहुत है और ये जो लोध वोट है ये बीजेपी के साथ पहले भी रहा है और अभी भी दिखाई दे रहा है कि वो लोध वोट बड़े पैमाने पे बीजेपी के साथ गया, जिसकी वजह से बीजेपी को यहाँ पर जीत हासिल हुई है।
जी।
तो ओबीसी वोट जो है यूपी में बहुत मायने रखता है, दलित वोट बहुत मायने रखता है और बीजेपी ने इन दोनों वोट बैंक पे बहुत अच्छी तरह काम किया, जिसका फल भी उनको मिला है।
जी। बिल्कुल, तो।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।